हिमाचल में अभी सियासी संकट टला नहीं है और भाजपा लगातार सरकार अल्पमत में होने का दावा कर रही है। वहीं मुख्यमंत्री के मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने हिमाचल में पाँच साल कांग्रेस सरकार के चलने का दावा किया है। नरेश चौहान ने कहा कि भाजपा के देश भर में सरकार गिराने का मॉडल हिमाचल में फेल हुआ है।
जो घटनाक्रम हुआ उसके पीछे किन लोगों ने क्या किया, आज उन लोगों को अपने लोगों के बीच क्यों नहीं जा पा रहे वो छह लोग? आप सब समझते हैं कि जहां से वो चुने गए, जिन क्षेत्र के वो विधायक थे, क्या आज ऐसी कौन सी परिस्थितियां जो अपने परिवार, अपने लोगों के बीच और मतदाताओं के बीच नहीं जा पा रहे? आज उनको फाइव स्टार में, अ, पंचकूला में रहना पड़ रहा है, सीआरपीएफ के घेरे में, सिक्योरिटी में रहना पड़ रहा है, उसके बाद शिफ्ट हो रहे हैं, उत्तराखंड में जा रहे हैं, ऋषिकेश में जा रहे हैं। तो ये तो हम पूछते हैं, हिमाचल प्रदेश की जनता पूछ रही है कि ये कारण क्यों हुए, इसके पीछे कौन जिम्मेवार है, किन लोगों की महत्वाकांक्षा थी या किन लोगों ने सरकार को गिराने का प्रयास किया। ये बातें तो पब्लिक में आ चुकी है कि इन सब के पीछे भाजपा का काम है। मुख्यमंत्री जी ने एक बात को माना है कि जो कुछ हुआ है वो एक धोखा था कांग्रेस पार्टी के साथ, अपने मतदाताओं के साथ और मुख्यमंत्री साथ भी धोखा किया उन्होंने। जो लोग लगातार मुख्यमंत्री जी से काम करवाते रहे, चाहे वो, अ, एमएलए जो हमारे निर्दलीय भी हैं, लगातार मुख्यमंत्री जी ने बारह वर्षों में पहली बार एक, एक ऐसी आपको मैं बताता हूँ कि समान विकास वाली बात थी, चाहे लोग इंडिपेंडेंट चुन के आए थे, उनके इलाकों में भी दिल खोल के मुख्यमंत्री जी ने विकास किया, उनके काम किए। अगर आपके साथ शाम को डिनर में भी आपके साथ लोग बैठे हैं, सुबह नाश्ता भी आपके साथ कर रहे हैं और उसके बाद आपको धोखा देंगे, तो क्या मुख्यमंत्री जी ऐसे उनके बारे में क्या सोचेंगे आप? ये हिमाचल प्रदेश में ख़ास तौर पे ऐसा ना हमारी संस्कृति है, ना ही ऐसा राजनीतिक कल्चर है और ना ही इतनी बड़ी भूख सत्ता की होनी चाहिए। मैं ये भी कहना चाहता हूँ विपक्ष के नेताओं को कि आप सत्ता में थे, पाँच साल सत्ता में रहने के बाद प्रदेश के लोगों ने, लोकतंत्र ने आपको बाहर का रास्ता दिखाया और सम्मानपूर्वक आप विपक्ष में बैठें और उनके मैंडेट का सम्मान करें।
शिमला से कैमरामैन Yugmargtv.